मोहन कैबिनेट की बैठक खत्म और मध्य प्रदेश कैबिनेट मीटिंग संपन्न हुई है। कैबिनेट बैठक में कई महत्वपूर्ण घोषणाएँ हुई, जिसमें तय हुआ कि प्रदेश के हर ऐसे जिले जहाँ मेडिकल कॉलेज नहीं है, वहाँ इन्हें PPP public private partnership mode पर बनाया जाएगा। इसके लिए जिला अस्पतालों को मेडिकल कॉलेज में अपग्रेड किया जाएगा। काम प्राइवेट एजेंसी को दिया जाएगा। इसके साथ ही नगरीय विकास और आवास मंत्री कैलाश विजयवर्गीय ने कहा कि 75 प्रतिशत बेड गरीबों के लिए आरक्षित होंगे। प्राइवेट एजेंसी 25 प्रतिशत बेड इस्तेमाल कर सकेगी। और बैठक में यह भी तय हुआ कि आगे से ग्रामीण पंचायत विभाग में तैनात सचिवों के परिवार के सदस्य को अनुकंपा नियुक्ति दी जाएगी। जिले के बाहर भी तबादले हो सकेंगे। बैठक मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की अध्यक्षता में हुई। इसके बाद सभी अयोध्या दर्शन के लिए रवाना हुए। मुख्यमंत्री ने कहा कि अयोध्या धाम की यात्रा के बाद प्रदेश के विकास और धार्मिक पर्यटन से जुड़े कई निर्णयों को मूर्त रूप दिया जाएगा। हमारी सरकार अयोध्या धाम में मध्य प्रदेश के यात्रियों के लिए धर्मशाला का निर्माण करने और हमारे प्रदेश के प्रमुख धार्मिक स्थलों पर अन्य प्रदेशों की सरकार को स्थान उपलब्ध कराकर धर्मशालाएँ बनवाने का भी प्रयास करेगी।